Hello everyone, welcome to our channel. इस वीडियो में देखेंगे कक्षा एक से कक्षा दो के विषय इंग्लिश का Grahkarya जो कि दिनांक 26 नवंबर 2021 को दिया गया है। इस Grahkarya में वर्कशीट 54 दी गई है जिसका हम सॉल्यूशन देखने वाले हैं। तो चलिए फटाफट से स्टार्ट करते हैं। यहाँ कॉम्पिटेंस में दे रखा है the learner can write occupation. यहाँ हमें कुछ पिक्चर्स दे रखी हैं ऑक्यूपेशन से रिलेट, हमें वो ऑक्यूपेशन पहचानना है और उसे लिखना है। और अगर मैन है तो ही का यूज़ करना है हमें, अगर वुमन है तो शी का यूज़ करना है, ठीक है। इस चीज़ का ध्यान रखते हुए हम इस वर्कशीट को सॉल्व करेंगे। फर्स्ट है Payal is a blank blank teachers in a school. अब यहाँ पिक्चर किसकी दिख रही है, एक टीचर है जो कि पढ़ा रही है ब्लैक बोर्ड पर, ठीक है। तो यहाँ ऑक्यूपेशन क्या लिख देंगे, टीचर, और यहाँ पायल के लिए यूज़ करेंगे वुमन है तो यूज़ करेंगे शी का। Payal is a teacher, she teaches in a school. Second है Vinod is a blank blank stitches clothes. अब यहाँ विनोद क्या करते हुए नजर आ रहा है, स्टिचेस करते हुए नजर आ रहा है, सिलाई करते हुए नजर आ रहा है। जो सिलाई करता है उसका ऑक्यूपेशन क्या कहलाता है, टेलर कहलाता है। तो यहाँ लिखेंगे Vinod is a tailor. Vinod के लिए यूज करेंगे मैन है तो ही का यूज करेंगे, ही स्टिचेस क्लॉथ्स। थर्ड है Hasan is a blank blank is brave. अब यहाँ हसन क्या रूप में नजर आ रहा है, एक सोल्जर यानी सैनिक के रूप में नजर आ रहा है। तो यहाँ लिख देंगे Hasan is a soldier. Hasan के लिए यूज करेंगे मैन है तो ही इज ब्रेव, वह बहादुर है। फोर्थ है my friend is a blank blank makes nice pots. अब यहाँ एक जो पर्सन है वो क्या करते हुए नजर आ रहा है, पॉट्स क्रिएट करते हुए नजर आ रहा है, ठीक है। जो पॉट्स बनाता है उसे क्या कहते हैं, पॉटर, ठीक है। तो यहाँ यूज करेंगे my friend is a potter. अब यहाँ एक मैन है तो यहाँ यूज करेंगे ही का, he makes nice pots. Fifth है my neighbour is a blank blank helps patients. अब यहाँ एक नेबर क्या करते हुए नजर आ रही है, नर्स का काम करते हुए नजर आ रही है। तो यहाँ ऑक्यूपेशन क्या हो जाएगा, nurse. My neighbour is a nurse, she. अब यहाँ लेडी के रूप में नजर आ रही है तो शी का यूज करेंगे, she helps patients, वह हेल्प करती है मरीजों की, ठीक है। तो इस तरह से ये था वर्कशीट 54 का कंप्लीट सॉल्यूशन। इसी तरह हम आपकी क्लास से रिलेटेड और भी इंपॉर्टेंट वीडियोस देखते रहेंगे, तो जुड़े रहिए हमारे चैनल के साथ। वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद।